Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे class 8 का maths NCERT chapter number 6 square and square root exercise 6.4 का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारे पास, find the least number which must be added to each of the following number so as to get a perfect square. Also find the square root of the perfect square so obtained. Question आपको कह रहा है, देखिए यहाँ पर इस वाली लाइन को टारगेट करिए, इस वाले वर्ड को टारगेट करिए, एडेड। क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, एडेड लिखा हुआ है। तो आपको मैंने आपको बताया था तीन चार टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं इस टाइप में, ठीक है। एडेड आएगा या कभी सब्ट्रैक्टेड आ जाएगा, कभी मल्टीप्लाइड आएगा यहाँ पर, कभी आपको डिवाइडेड दे देगा, ठीक है। इस टाइप से आपको क्वेश्चंस देगा। तो जब भी मल्टीप्लाइड और डिवाइडेड आता है तो आपको पता है कौन सा मेथड यूज़ करना है, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। और जब आपका एडेड और सब्ट्रैक्टेड आएगा तो वहाँ पर आपको कौन सा मेथड यूज़ करना है, division method, square root find करने के लिए। क्लियर है। तो यहाँ पर अपने को क्या करना है, क्वेश्चन आपको कह रहा है कि भाई 525 है, 525 में ऐसा कौन सा लीस्ट नंबर हम ऐड करें जिससे हमारा क्या बन जाए, ये नंबर जो है वो परफेक्ट स्क्वायर नंबर बन जाए, है ना। और जो नंबर आएगा परफेक्ट स्क्वायर नंबर, उसका परफेक्ट square root भी आपको फाइंड करना है, इसका आपको square root भी फाइंड करना है। ये कह रहा है ना, also find the square root of the perfect square so obtained, जो आपको मिला है उसका आपको square root भी फाइंड करना है। इस टाइप से इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, आपको दो तरीके बताऊँगा। कितने तरीके इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के, दो तरीके बताऊंगा, दो मेथड आपको डिस्कस करूंगा। क्लियर है। फर्स्ट मेथड क्या है, ठीक है, तो फर्स्ट मेथड मैं आपको बताता हूँ, सेकंड मेथड भी अभी बता दूंगा मैं आपको। क्लियर है, टेंशन मत लो बिल्कुल भी। तो फर्स्ट मेथड है हमारे पास में 525, और आपको जो ठीक लगे वो मेथड आप यूज़ करो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं सबसे पहले फॉर्मेट बनाता हूँ 525 के लिए, है ना, डिवीज़न मेथड का फॉर्मेट। और ये डिवीज़न मेथड का मैंने फॉर्मेट बना लिया, यहाँ लिखा मैंने 525, पीछे से पेयर्स बनाते हैं आपको पता है, ठीक है। अब फाइव का, फाइव कहाँ पर आएगा आपको पता है, टू का स्क्वायर और थ्री के स्क्वायर के बीच में टू का स्क्वायर लेंगे, बिकॉज टू छोटा है थ्री से, तो टू का स्क्वायर लिया। यहाँ पर हमेशा मल्टीप्लाइड बाय टू करना है हमारे को, टू का स्क्वायर लिया ना हमने, तो यहाँ टू नोट कर लेते हैं, फोर लिख लेते हैं, फाइव में से फोर लेस करेंगे वन आएगा, और ट्वेंटी फाइव जो पेयर है पूरा का पूरा हम यहाँ पर नोट कर लेंगे। क्लियर है। और जो फर्स्ट टाइम ये डिवीज़न मेथड देख रहा है तो प्लीज़ यार मेरी रिक्वेस्ट है उससे कि आप पहले सिक्स पॉइंट फोर को शुरू से देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेकंड क्वेश्चन देखिए, तो आपको समझ में आएगा। अभी देख रहे होंगे आप यहाँ पर मैं आपको पूरा नहीं समझा रहा हूँ कि कैसे हमने किया, ठीक है, हम बस कर रहे हैं, ठीक है, पूरा मैं समझा नहीं पाऊंगा। फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने आपको पूरा समझा रखा है डिवीजन मेथड है होता है क्या एक्चुअल में और कैसे ये वर्क करता है। क्लियर है। तो हर एक क्वेश्चन में ये समझाना पॉसिबल नहीं होता है कि पूरा डीप जाकर समझाए, ठीक है। तो देखिए 125 हमने यहाँ पर लिख लिया। अब देखिए यहाँ पर टू टू या फोर, ठीक है। अब 125 के मैं क्या जाऊँगा नियरेस्ट। अब देखो ये वाला जो मेथड मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये मेथड ऐसा बता रहा हूँ मैं आपको कि <clears throat> फर्स्ट मेथड जो बता रहा हूँ उसमें क्या करना है आपको, जब भी यहाँ पर एडेड आएगा, देखो क्वेश्चन यहाँ पर क्या था, एडेड वाला था। जब भी आपका अगर एडेड आए, ये रट लो, अगर एडेड आए तो आपको क्या करना है, इस जो आप नियरेस्ट वैल्यू निकालते हो, मतलब फोर के साथ में ऐसी कौन सी वैल्यू रखूं जो 125 के नियरेस्ट और कम भी हो। लेकिन मैं आपको क्या कह रहा हूँ, अगर आपका एडेड आता है तो आपको 125 के ज़्यादा जाना है नियरेस्ट। क्या 125 से कम नहीं जाना है, 125 के नियरेस्ट जाना है लेकिन ज़्यादा जाना है। तो 4 के साथ में मैं क्या रखूँगा, 3 रखूँगा। तो 4 के साथ में जब मैं 3 रखूँगा तो 3 3 जा 9, 4 3 जा 12। देखो 129 125 से ज़्यादा है, लेकिन मैं नियरेस्ट गया लेकिन ज़्यादा गया। क्लियर है, कम नहीं जाना, ये बात ध्यान रख। सब्ट्रैक्शन में हम कम जाते हैं बट एडेड में हम क्या करते हैं, जब भी एडेड आएगा आपके तो ज़्यादा जाएंगे। तो 129 हम यहाँ पर लिख लेंगे। क्लियर, कितना करने पर आया, 3 करने पर आया 129। अब देखो, अब आपको क्या करना है, आ, अलग यहाँ से लेस करना है। 129 में, 125 में से 129 तो लेस होगा नहीं, 129 में से 125 लेस हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? या आप इसमें से भी लेस करोगे तो माइनस फोर आएगा। ये माइनस फोर, माइनस फोर क्या आपको इंडिकेट कर रहा है, माइनस फोर ये इंडिकेट कर रहा है कि यार माइनस में रह गई वैल्यू, मतलब हम माइनस से अब वन ट्वेंटी, ये जो 525 है, 525 में अगर मैं प्लस कर दूं 4 तो ये क्या हो जाएगा हमारा नंबर 525, ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर बन जाएगा। ये था हमारा फर्स्ट मेथड। क्लियर है? ज़्यादा जाओ और जितना कम है वो ऐड करना है आपको। मतलब 525, 125 में से जब 129 अपन ने लेस करा तो कितना आया, माइनस फोर आया। माइनस फोर ये आपको बता रहा है कि आप क्या करो, 525 में प्लस फोर करो। बात समझ में आ रही है क्या चीज़ हो रही है? ठीक है, सिंपल है, बिल्कुल बिल्कुल सिंपल जाना है अपने को। ठीक है, ठीक है, तो ये मेथड हमारा फर्स्ट मेथड है, ये सिंपल मेथड है बिल्कुल। ठीक है, चलिए ये बिल्कुल सिंपल मेथड है। अब सेकंड मेथड, सेकंड मेथड में क्या है, थोड़ा सा आपको ध्यान से देखना है, हम उसमें भी नियरेस्ट जाएंगे लेकिन कम जाएंगे। ठीक है, देखो मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि हमने ये बनाया है इसका फॉर्मेट, सबसे पहले यहाँ लिखा हमने 525, पीछे से पेयर्स बनाए और हमने देखा 2 का स्क्वायर ही होगा ये, तो 4, 5 में से 4 लेस करेंगे 125, ये मल्टीप्लाइड बाय 2 कर देते, 2 2 या 4 कर देते। अब इसके नियरेस्ट जाएंगे लेकिन कम जाएंगे, अब की 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 84 होगा, आपको पता है। ठीक है, 3 से मल्टीप्लाई करने पे तो 129 आता है, 84 ही। अब 125 में से 84 लेस करेंगे, 5 में से 4 लेस करेंगे 1 आएगा, 12 में से 8 लेस करेंगे 41। अब देखो यहाँ पर ये क्या आ रहा है भाई, 41 आ रहा है। ये 41 आपको क्या दिखा रहा है, 41 आपको ये दिखा रहा है, देखो 2 रखने पर, 2 रखने पर ही आया, तो यहाँ पर जो रखा है हमने 2 रखा, मतलब हमें ये क्या दिखा रहा है, 41 क्या दिखा रहा है, ये 41 अपने को क्या दिखा, दिखाना चाह रहा है बताओ। 41 अपने को ये दिखाना चाह रहा है कि जो ये 22 का स्क्वायर है, जो ये 22 का स्क्वायर है, ठीक है, वो क्या है हमारा लेसर है 525 से, ये आपको बताना चाह रहा है इस वाले में, यही तो दिखाना चाह रहा है भाई। 22 का स्क्वायर ही बनाई, हालांकि बना नहीं है पूरा परफेक्ट, लेकिन 22 के स्क्वायर के नियरेस्ट ही बनेगा ये। लेकिन 41 भी हमारा क्या आ रहा है, रिमाइंडर आ रहा है यहाँ पर। ठीक है, इसका मतलब क्या कहना चाह रहा है, ये आपको कहना चाह रहा है कि 22 का स्क्वायर जो है वो लेसर है 525 से।
क्लियर है? मतलब 22 का अगर स्क्वायर 525 से लेसर है तो 22 के स्क्वायर के बाद में नेक्स्ट जो आएगा हमारा वो क्या आएगा? 23 का स्क्वायर आएगा। आएगा या नहीं आएगा? 22 के स्क्वायर के बाद में नेक्स्ट परफेक्ट स्क्वायर कौन सा आएगा? 23 का स्क्वायर। और 23 का स्क्वायर आपको निकालना है, तो 23 का स्क्वायर कैसे निकालोगे? 23 को 23 से मल्टीप्लाई कर दो। हालांकि मेरे को तो याद है 23 का स्क्वायर 529 होता है, आप निकाल के देख लीजिएगा। तो 23 का स्क्वायर क्या आएगा? 529 आएगा। अब आपको क्या कह रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन कह रहा है find the least number which must be added. मतलब क्या ऐड करें, तो आप क्या करो 529 में से 525 को लेस कर दो, ठीक है, तो वो नंबर आ जाएगा कि क्या ऐड करेंगे। तो 529 में से 525 लेस कर दो तो क्या आएगा? 4, मतलब 4 ऐड करने पर आएगा। क्लियर है? तो देखो यहाँ पर इस वाले मेथड में अपने को कितना सारा करना पड़ रहा है, इस वाले मेथड में कुछ ही नहीं, बस आपको ये याद रखना है कि एडेड आए तो हमें ज़्यादा जाना है, बस नियरेस्ट जाना है लेकिन ज़्यादा जाना है। तो देखो कितना फटाफट से आंसर आ रहा था, यहाँ पर अपने को सोचना पड़ेगा और सब चीज़ें करनी पड़ेगी। क्लियर है? तो मेरा फ़र्ज़ था कि मैंने दोनों मेथड आपको करवा दी। अब आपको जो आपको ठीक लगता है वो आप देखिए, है ना। तो 529 में से 525 लेस करें तो 4 आया, मतलब 4 आ गया हमारा कि 4 एड। अब इसकी लैंग्वेज कैसे लिखेंगे? अगर जैसे आप कहो कि सर अगर हम सेकंड मेथड करना चाहें तो हम इसका लैंग्वेज कैसे लिखें, तो से-, सेकंड मेथड की जो लैंग्वेज लिखोगे वो आप लिखोगे since remainder is 41, since remainder is 41, therefore, therefore 22 का स्क्वायर जो है वो लेसर है 525 से। क्लियर है? Next perfect square number, next perfect square number is 23 का स्क्वायर, यही होगा जो कि होता है 529 हमने निकाला था। Hence number to be added is equals to 529 minus 525, then answer क्या आएगा हमारा 4। क्लियर है? और जो आया हमारा यहाँ पर जैसे नेक्स्ट वाला क्या आया था 529, अब देखो डायरेक्टली निकल गया इसका 529 का हमने निकाल भी दिया 23 का स्क्वायर, जो नंबर निकलेगा 529 उसका square root क्या निकलेगा 23। ठीक है, तो 4 तो हमारा निकल ही गया, और 4 निकलने के बाद में नेक्स्ट जो नंबर आया था वो क्या आया था हमारा 23 का स्क्वायर ही तो निकला था, 529 ही तो निकला था। तो 529 का जो square root होगा वो क्या होगा 23 होगा। क्लियर है? तो आप लिख सकते हो hence the square root of 529 is 23।
क्लियर है बात? तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो फर्स्ट पार्ट हम कंप्लीट कर चुके हैं, अब हम सेकंड पार्ट की ओर चलते हैं और इन सभी पार्ट्स को हम करते हैं किस तरीके से हम करेंगे। ठीक है, तो सेकंड पार्ट कर लेते हैं। अब देखो यहाँ पर 529 हमने निकाल दिया था, 529 प्लस फोर 529। फिर इस, इस वाले मेथड में क्या करना पड़ता है, जैसे ये करने के बाद में 529 का भी फिर हम क्या करते हैं, square root निकालते हैं कि भाई क्या आएगा। क्लियर है? चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखो <coughs> अब हम सेकंड पार्ट करने जा रहे हैं। ठीक है, सेकंड पार्ट हमारे पास में क्या है, 1750। मैं पहले फॉर्मेट बना लेता हूँ इसका। पीछे से मैंने पेयर बनाया। 17 कहाँ पर आ रहा है, 4 का स्क्वायर और 5 के स्क्वायर के बीच में, तो 4 का स्क्वायर लेंगे, मल्टीप्लाइड बाय 2 हमेशा करना है अपने को। 4 का स्क्वायर लिया ना हमने, तो 16 हमने लिखा है यहाँ पर। 17 में से 16 लेस करेंगे 1 आएगा 50। 4 2 जा हम ऐड करेंगे। <coughs> 8 के साथ में ऐसी कौन सी वैल्यू रखे जो 150 के नियरेस्ट जाए लेकिन ज़्यादा जाए, वो वाला मेथड कर रहा हूँ मैं। तो 8 के साथ में 2 रख लो भाई, 2 2 जा 4, 8 2 जा 16, 164। ठीक है, 2 रखने पर 150 में से 164 लेस करेंगे कितना आएगा, माइनस का 14। इसका मतलब है कि माइनस का 14 मतलब यहाँ पर हम क्या करेंगे, प्लस 14 करेंगे। ठीक है, इसका मतलब यही तो होता है। तो 1750 में प्लस करेंगे 14, तो कितना आएगा, 1764। 1764 का हम क्या निकालेंगे फिर, square root निकालेंगे। और 1764 का square root क्या आएगा, पहली बात तो देखो ये 2 रखा था ना आपने, यही तो आएगा 8 2, यहाँ पर क्या रखा था आपने 2, यहाँ पर 2 जो निकलेगा ये 42 ही तो निकलेगा इसका square root. सिंपल सी बात है। अगर 1764 का आप square root निकालना चाहोगे तो यही तो निकलेगा। लॉजिक लगाओ ना आप सिंपल सा कि भाई 82 से हमने परफेक्ट किया था तो माइनस फोर्टीन निकला, अगर इसमें ये कर देता तो परफेक्ट निकलता, 2 से हो जाता फिर तो ये 42 हो जाता। क्लियर है? ऐसे ही आप इस मेथड का यूज़ करके भी कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर क्या करोगे आप कम जाओगे। ठीक है, करके बता देता हूँ मैं एक बार फिर से। चलो इसको तो हम रब कर देते हैं। 1750, तो 4 का स्क्वायर 16, ठीक है, 4 लिया मैंने, 17 में 16 लेस करेंगे 150, 4 2 जहाँ हम 8 करेंगे। अब इसके हम नियरेस्ट जाएंगे लेकिन कम जाएंगे, तो 2 से करेंगे तो 164 ज़्यादा चल जाएगा, 1 से ही करेंगे। ठीक है, और 81 1 जा 81, 150 में से 81 लेस करेंगे तो 10 में से 1 लेस करेंगे 9, यहाँ पर हमारा कितना हो जाएगा भाई, 14 हो जाएगा। 14 में से 8 करेंगे 6, क्लियर है? क्या आ रहा है हमारा? 69 69 रिमाइंडर आने का मतलब हमें ये बताना चाह रहा है कि भाई देखो यहाँ पर क्या रखा था हमने, एट वन रखा था, तो इसको वन को भी हम यहाँ रख लेते हैं। मतलब हमें ये बताना चाह रहा है कि जो 41 है, 41 का स्क्वायर जो है वो क्या है हमारा, लेसर है 1750 से। समझना देखो इस बात को, 41 का स्क्वायर जो है वो लेसर है 1750 से। क्लियर है? यही तो बताना चाह रहा है। आप ऐसे लिखोगे सिंस रिमाइंडर इज 69 देयरफॉर 41 का square is lesser than 1750। Clear है? और 1750 से है तो नेक्स्ट जो परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा 41 के बाद में कौन सा होगा, 42 होगा। तो 42 का स्क्वायर क्या होगा बताओ? तो 42 का स्क्वायर जैसे कि अभी आप निकाल के देख लो, वैसे तो यहाँ पर निकाला देखो 42 का square 1764, 1764। Then उसके बाद में हमें क्या करना होता है, इनका डिफरेंस निकालना होता है। डिफरेंस जब निकालेंगे तो क्या आएगा, 14। मतलब वो नंबर कौन सा है भाई, 14 ऐड करेंगे इसमें जब जाकर आएगा। तो ये जो क्वेश्चन पूछ रहा है उसका आंसर क्या होगा हमारा, 14 होगा। एंड एक उसका square root निकालना है, जैसे also find the square root of the perfect square so obtain, तो square root of 1764 is 42। Clear है? इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है। तो जो मेथड आपको ठीक लग रहा है दोनों मेथड आप यूज़ कर सकते हो, दोनों मेथड आपको सीखने भी चाहिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। 252 देखते हैं हम। तो 252 में हमें क्या करना है, तो 252 में अब एक मेथड ही करवाऊंगा मैं आपको, है ना, दूसरा मेथड आप यूज़ करना। ये देखिए हमने लिया, फॉर्मेट बनाया, 252 लिखा, पीछे से हमने पेयर बनाए, और 2 कहाँ पर आता है बताओ, 1 का स्क्वायर होता है 1, 2 का स्क्वायर होता है 4, तो 1 ही लेंगे। ठीक है, 2 तो ज़्यादा हो जाएगा, 2 का स्क्वायर 4 हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, तो 1 इंटू टू एंड <coughs> यहाँ पे हमेशा 2 करते हैं ना, डबल करते हैं, ट्वाइस करते हैं, तो 2 कर दिया मल्टीप्लाइड बाय 2, 1 का स्क्वायर लिया हमने, 1 लेंगे, 1 लेंगे, 2 में से 1 लेस करेंगे 1 आएगा। ये 52 नेक्स्ट पेयर है, पूरा नोट कर लेंगे। 2 इंटू वन कितना होता है, 2 होता है। अब 2 के साथ में ऐसी कौन सी वैल्यू रखें जो 152 से, कौन सा मेथड कर रहे हैं हम, फर्स्ट वाला मेथड जो ज़्यादा जाए, तो 2 के साथ में ऐसी कौन सी वैल्यू रखो बताओ, तो 2 के साथ में मैं रखता हूँ 25 पंजे 125 होता है, ठीक है, 26 रख लेते हैं, छः छंग छत्तीस, छः दूनी बारह, तेरह चौदह पंद्रह, सही आ रहा है बिल्कुल, छब्बीस छिंग एक सौ छप्पन, ठीक है, 6 रखा मैंने, 6 रखने पर क्या आया हमारा 156, कितना 152 में से 156 ज़्यादा आया, मतलब माइनस फोर हुआ। माइनस फोर मतलब यहाँ पर क्या करना पड़ेगा हमें, प्लस फोर करना पड़ेगा। तो 252 में जब मैं प्लस फोर करूँगा तो कितना आएगा 256। और 256 किसका होता है, निकालने की ज़रूरत है क्या, नहीं। क्यों नहीं निकालने की ज़रूरत है, देखो यहाँ पर 2 आपने क्या लिया था, परफेक्ट नंबर 6 लिया था ना यहाँ पर, इस 6 को आप यहाँ पर नोट कर लीजिए बस। तो ये 256 किसका होगा हमारा, 16 का होगा।
क्लियर है? 256 square root किसका होगा हमारा? 16 का ही तो होगा, करने की ज़रूरत ही नहीं है आपको वापस से। चलिए आगे बढ़ते हैं, 1825 का करते हैं हम, तो 1825 का आराम से सीखो बस, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए 1825 पीछे से पेयर बनाते हैं, ये बनाया। 18 देखो कहाँ पर आएगा, तो 18 को हम देखेंगे चार चौक सोलह पचम पच्चीस, तो 4 का लेंगे, 4 का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय 2 करेंगे, यहाँ 16 लिखेंगे, यहाँ 4 लिखेंगे। 18 में 16 लेस करेंगे 2 आएगा, 25 को पूरा नोट कर लेंगे, 4 टू जा 8 करेंगे। अब 8 के साथ में मैं ऐसी कौन सी वैल्यू रखूँ जो नियरेस्ट जाए इसके, आठ सोलह आठ या चौबीस, देखो अगर 2 रखूँगा तो बिल्कुल कम जाएगा, 3 रखूँगा तो ज़्यादा जाएगा, तीन तिया नौ, आठ तिया चौबीस, जा रहा है ज़्यादा, टू फोर्टी नाइन, बिल्कुल हमें ज़्यादा ही जाना है। 3 से मल्टीप्लाई करने पर 225 में से 249 अगर लेस करें तो 249 में से 225 लेस कर दो और माइनस में लिख लो, 9 में से 5 लिखेंगे तो 4 आएगा, 4 में से 2 लेस करेंगे तो 2 आएगा, लेकिन वैल्यू माइनस में आएगी। माइनस ट्वेंटी फोर का कहने का मतलब क्या है कि इसमें क्या करेंगे हम, प्लस करेंगे, तो 1825 में क्या करेंगे, प्लस ट्वेंटी फाइव करें, ट्वेंटी फोर करेंगे, तो 1825 में प्लस ट्वेंटी फोर करोगे तो कितना आएगा, अट्ठारह सौ उनपचास, पच्चीस प्लस पच्चीस पचास होता है, लेकिन 24 करना था तो उनपचास कर दिया, तो 1849 इसका, हाँ, 1849 आ गया। 1849 के बाद में क्या करेंगे, इसका square root भी तो निकालेंगे, तो इसका square root क्या आएगा बताओ, बताओ क्या आएगा square root बिना निकाले, बस यही नंबर ही तो आएगा। ये नंबर क्या है, यहाँ पर हमने क्या रखा था, 3 रखा था, इस 3 को आप यहाँ रख लीजिए, तो ये क्या आएगा, 43 इसका आंसर आएगा। तो square root of 1849 is क्या आएगा बताओ, 1849 का square root आएगा हमारा 43। <coughs> क्लियर है? चलिए आगे बढ़े, <coughs> आगे बढ़ते हैं। तो <coughs> अब किसका करना है अपने को, फिफ्थ वाला पार्ट करना है, है ना। फिफ्थ वाले पार्ट का मैं फॉर्मेट तैयार कर देता हूँ। फिफ्थ वाला पार्ट है 6412, पीछे से पेयर बनाते हैं, दो दो के पेयर बना दिए हमने। अब 64 कहाँ पर आ रहा है बताओ, तो 64 आ रहा है हमारा, देखो सिक्स सेवन का स्क्वायर होता है 49, 8 का स्क्वायर होता है 64, फिर 8 का स्क्वायर होता है 64, 9 का स्क्वायर होता है 81, तो 8 का स्क्वायर होता है 64, तो 8 का ही ले लो ना, एट टू या सिक्सटीन, एट का स्क्वायर लिया हमने, 8 यहाँ रख लेते, 64 लिया हमने, 64 में से 64 लेस करेंगे, क्या बचा भाई, 12 बचा। अब इस 12 का मतलब आप समझ रहे हो क्या हो रहा है, बताओ इस 12 का मतलब क्या है, हमें ज़्यादा जाना था, अब हमें क्या करना है, यहाँ तो हम हो गए। अब इस 12 का मतलब क्या है, इस 12 का मतलब है यहाँ पर काम करेगा आपका कौन सा मेथड, सेकंड वाला मेथड, ठीक है, क्योंकि आप यहाँ पर क्या हो गए, अब अब यहाँ पर रिमाइंडर आ गया हमारा 12। तो यहाँ पर एक काम और कर सकते हो आप, क्या कर सकते हो यहाँ पर बताओ? एक काम और क्या कर सकते हो आप? एक काम कर सकते हो आप कि जैसे ज़ीरो और वन टू है तो यहाँ पर <coughs> सेकंड वाला मेथड यूज़ कर लो। सेकंड वाला मेथड क्या कह रहा था अपने को? सेकंड वाला मेथड कह रहा था कि भाई जैसे सिक्सटीन है, यहाँ पर ट्वेल्व है, ठीक है? तो ट्वेल्व में से हम क्या करेंगे, जैसे कि क्या करेंगे हम यहाँ पर बताओ, क्या करना चाहना, क्या करना चाहिए अपने को? अपने को सेकंड वाला मेथड क्या कह रहा था कि ट्वेल्व आ गया। अब ट्वेल्व कहने का मतलब क्या है भाई, रिमाइंडर आया है ये ट्वेल्व, और रिमाइंडर कहने का मतलब क्या कह रहा है ये, रिमाइंडर ये कह रहा है अपने को कि जो सिक्स फोर वन टू है, है ना, और यहाँ पर क्या रखने पर आएगा बताओ, यहाँ पर ऐसा क्या रखने पर आएगा, ज़ीरो रखने पर आएगा। अगर मैं ज़ीरो रखूँगा तो आ जाएगा। अब ट्वेल्व आने का मतलब क्या है, अब सिक्सटीन के पास में ऐसी कौन सी वैल्यू रखूँ जो ट्वेल्व आ जाए, नहीं आएगा। सिक्सटीन के पास में अगर मैं वन रखूँगा तो वन से मल्टीप्लाई करने पर वन सिक्सटी वन आएगा। तो मैं सिक्सटीन के पास में क्या रखूँगा, ज़ीरो रखूँगा। तो ज़ीरो से मल्टीप्लाई करने पर क्या आएगा हमारा, ज़ीरो ज़ीरो आएगा, ठीक है। तो ज़ीरो से मल्टीप्लाई करने पर ज़ीरो ज़ीरो आएगा, तो वन ट्वेल्व में से ज़ीरो ज़ीरो माइनस करेंगे तो क्या आएगा, रिमाइंडर हमारा ट्वेल्व आएगा। तो ये क्या बताना चाह रहा है अपने को, ये ये बताना क्या रखने पर आया, ज़ीरो रखने पर, तो यहाँ पर हम क्या रख देंगे, ज़ीरो रख देंगे। तो हमें ये क्या बताना चाह रहा है सेकंड मेथड के जरिए, सेकंड मेथड में हमने क्या बताया था कि भाई जो हमें बताना चाह रहा है, ये बताना चाह रहा है कि जो एट्टी है, एट्टी का स्क्वायर जो है वो लेसर है किससे, सिक्स फोर वन टू से, सिक्स फोर वन टू से, ठीक है। एट्टी का जो स्क्वायर है वो लेसर है हमारा सिक्स फोर वन टू से। इसका मतलब है कि एट्टी का स्क्वायर अगर सिक्स फोर वन टू से लेसर है तो नेक्स्ट टर्म क्या आएगी, नेक्स्ट वैल्यू क्या आएगी, किसका स्क्वायर आएगा, एट्टी वन का स्क्वायर आएगा। और एट्टी वन का स्क्वायर क्या होगा हमारा, तो एट्टी वन का स्क्वायर हमें निकालना पड़ेगा। तो एट्टी वन का हम स्क्वायर निकाल लेते हैं। तो एट्टी वन का स्क्वायर देखो, eighty one, eighty one, eighty one one जा एट्टी वन, और एट्टी वन इंटू एट कर लो, चौंसठ, छः सौ अड़तालीस, छः सौ अड़तालीस प्लस आठ करो सोलह, छः सौ छप्पन, ठीक है। तो कितना आ गया, सिक्स फाइव सिक्स वन आ गया। अब सिक्स फाइव सिक्स वन आ गया हमारा। अब हमें क्या करना है, क्या वैल्यू ऐड करेंगे, उसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें से इसको माइनस कर देंगे। तो सिक्स फाइव सिक्स वन में से लेस कर देंगे सिक्स फोर वन टू, तो इलेवन में से टू लेस करेंगे नाइन, और यहाँ पर क्या हो गया हमारा फाइव हो गया, फाइव में से वन लेस करेंगे तो हमारा फोर हो जाएगा, और फाइव में से फोर लेस करेंगे वन, तो वन फोर्टी नाइन आएगा। तो वन फोर्टी नाइन इसका डिफरेंस आएगा हमारा। वन फोर्टी नाइन डिफरेंस आने का मतलब है, वन फोर्टी नाइन डिफरेंस आने का मतलब है कि इसमें क्या करेंगे हम सिक्स फोर वन टू में हम वन फोर्टी नाइन को ऐड करेंगे, ठीक है। तो सिक्स फोर वन टू में वन फोर्टी नाइन को ऐड करेंगे तो क्या आएगा हमारा, यही तो आएगा परफेक्ट नंबर सिक्स फाइव सिक्स one, six five six one, जो कि किसका होता है, एट्टी वन का स्क्वायर होता है। क्लियर है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हो, और फर्स्ट मेथड से भी इसको सॉल्व कर सकते हो आप, एक बार ट्राई करना, फर्स्ट मेथड से भी ये सॉल्व हो जाएगा। क्लियर है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.